अही ज्ञान सूर्य संचरे आपनु चित प्रकाशित करे अही ज्ञान यागन सहू करे चित प्रकाशित करे शाब्द प्रकाशित आर्थ उजाशित करे ज्ञाना मृत निल जहरे अर्घ्य सव सत्य देव नेधरे धन्य घुर्जरी नीशुब द्रश्टी विश्व कोशनी एवी स्रुष्टी तमस ताप संहरे अंतरे सुख समजन नूठरे रेवा जलशी शक्ति दाईनी सत्य सम्मुदा मुक्ति दाईनी विश्व विहारज करे शील सत्व संहरे गुर्जरी विश्वरोपने वरे गुर्जरी विश्वरोपने वरे गुर्जरी विश्वरोपने वरे कोई एक उम्मधा क्षाने श्री भद्रणकल विद्या दिपक्त व्याख्यान श्रेणी नो प्रारंब थायो कोलकाता मा गुजराती विश्वकोषना एक ग्रंथुन विमोचन राख्यो अतो अने विमोचन पूर्वे अमारा सवना परमस नही श्री सीक्य मेताई कहूँ के काई कोई योजना होई तो मने इनो लाव आपो अने मारा मुख मा थी आपों आप निकली गयू के एक सरस्व्याख्यान माला युजवी छे के जना थी विश्वकोष्णी ए प्रवरुत्यों कला साहित्य और्थशास्त्र आ बधी बाबतों ने आवरी ले एवी एक व्याख्यान माला होय औने त्रजेग्ने विद्वानों व्यक्त व्यापता होय और एमा थी आ व्याख्यान मालानों प्रारंब थयो आजे 300 थी पन वधारे एमा व्याख्यानों युज़ाया चे कोई पन परिस्थिती होई पच्छी ये लोगडाउन नी पन परिस्थिती होई त्यारे पन आ व्यक्ष्यान चालू रहा चे आजे श्री विनोद भट विशे रतिलाल बोरी सागर वक्तवे आपवाना चे और अमारो आज सुधी न अनुभाव एवो चे कि जारे जारे विनोद भट अथवा तो श्री रतिलाल बोरी सागर या व्यक्ष्यान आपवा आवया त्यारे आ हॉल घनो नानो पड़े शे इतले आजे सारू छे ये मनुँ व्यक्ष्यान सावरवानी सौने तक मर्शे अने विनोद भट नुश्मरन करिये त्यारे रतिभाई पासे तो आमना बहुँ निकटनाश नहीं मित्र अने परसपर नी एक वीजाने खुब हूफ ये बनने तो खली वातो कर्शे आमनी अंगत पर विनोद भट नुश्मरन करिये त्यारे हम लागे के विनुत भाई पासे जे हासे अतू एक विशिश्ट अतू रश्यानों महान नवलीकाकार अने नाट्य सर्जक एंटन चेखाउने मलवा माटे त्रण जाजर्मान स्तिर्यों जती अती आज जाजर्मान स्तिर्यों विचारू कि आवा जानीता पुरुष ने मलवा जीए चे विद्वान ने मलवा जीए चे त्यारे आपने कोई जड़ा गंभीर वाद करवी चुए अने इतले हमने नक्की करिऊ कि अत्याने जे सांप्रत समस्या चे साइप्रस टापु नी एने विशे वाद करिये एक महिलाए नक्की करिऊ कि हुँ साइप्रस ने सोतनत्रता हो वी जोई एम कईश, बीजाय करिऊ के हुँ एम कईश के साइप्रस ने तुर्कस्तान साथे जोडी देऊ जोई जोई है और त्रीजाय करिऊ के एना उपर इंगलेन नू आधिपत्य जोई है आम त्रणे बराबर दलीलो थी सज्ज थाई और एंटिन चेखो ने मलवा आवी और जारे एमने बहु ठावका मोणे प्रश्न करियो के श्री एंटिन चेखो आँ साइप्रस ना प्रश्न ना बाबत मा तमारू शुम बनतेविया जे अने आँ समय एंटन चेखो वे काईू कि मने तो अमुक प्रकार नी वानगी बहु भावे बने तो आज जीवस वदार भावे और पछी बनू एवू कि ये त्रणे श्तिरियो एक केवा केवा जीवस होई शके केवी केवी वानगी बनी शके आनी बदी चर्चा करवा लाग अने सरस्मजानी चर्चा पची ए निकलीने बाहर गई चारे एंटन चेखो वे काईू कि मानसे पूतानी भार्षामा वाद करवी जुए अने कदाच एज खुबी आपने विनुद भाईमा जोई शक्किये चिए कि एमने हम्मेशा पूतानी भार्षामा वाद करे पूतानी जे वाद चे एने कोई वड़ चड़ावो कोई लांबी वाद करवी कोई नवा नवा द्रिष्टान तो शोधवा यह वो कशुई करवाने बदिले पिला पक्षी नी आंक विन्दनारा अर्जुद नी बाफ़क एमने लक्षवेत करे चे ने सवने खूब सावया चे एने मन जरूर पड़े टुचका, वीट, पेलेडी अब अधानों एमने जियां योग्य लागे तियां उप्योग करोशे अने हसी दिखक पासे एक विशिष्ट शक्ती होई जो ये एचे एनी पूतानी जात पर हसी शके वे विनुद भाई पासे आ जोतिंदर दवेनों वार्सों ह ये पूतानी जात ने जूए एच जगतने जोई शके और ये जगतने पामी शके एच जगतना मर्मने ओलखी शके एये री ते विनुद भाई ए पूता ये वातों करी एमा पुताना मालपण नी वात होई पुताना अभ्यास नी वात होई अने ए अभ्यास पछी एमना पित्या नो जे ठपका नी वात होई अने त्यारे हम लागे कि ए जे वातों एमनी है ती ए जे एमना पुताना संभारना ता निशारना समयना एस अंभारना आपने जुईये तो हम कहता कि पहला जौ मारू परेणा मावे पहला लाकणी थी ले पुजा था थी पछी शब्द थी प्रहार था तो अने गणितमन अपास थी ये तो संधी शेकाई पर गुजिराती माई मांड पांतरीस मार्ग आवता और जारे पीता कहता कि तने लक्षमी तो शू सरस्वती पर चड़वानी नथी और पछी जेक ही ठपको आपता हम कहता हसता हसता कि कोई बाप पोता नी लिकरी तने धरवा तैयार नहीं थाए और कदाच आ शब्दों साम्बली ने तने लक्षमी ने सरस्वती चड़वानी न किनी बाप पत्रवानी जाद परहस्वानी कला इककला विनुद भईिने इपउस्द थाई एम कहता कि मारा पिता इवाल बार मार घुस्षे एटला थता कि जैनी कल्पना न थाई और यह आपड़ने होलीवोड ना विख्यात अभी ने ता माब हौपन स्मरन थाई छे एनने कोई ये पूछू के तमारू बाड़ पन के वूँ हतू अनि जारे बहुत होपे कहूं के मने एक व्याद चे के मारा पीता मने रोज एतली जोर्थी थपड मारता के मारा गाल पर अंकित थेली एमनी थपड ने जोई ने गणा हस्तर एका विशेश अग् अभ्यासक्रम मा जोऊँ माली और एक वार विनोधनी नजरे एमना अभ्यासक्रम मा चालतू होतू एक अध्यापीका बहे ने एमा थी प्रश्नो तार्वी ने पेपर सेट करियू और पछी विनोध बहे ने जोऊँ आ मुक्णियू और पूछियू का जरा आ पेपर क्यों ये तो को त्यारे विनोध बहे का युक सारू छे मारे आ प्रश्न पत्रों नो जवाब लखवानू नथी नहीं तो उँ अचुक फेल थयो होतू आम ए विनोध भाई जय मनू उगणी सो पंचावण जून मा प्रथम लखान युवक सामाइक मा प्रगट थयू और एथ समय नवचितन मां एमनो हास्यले एक धमकी प्रगट थयो त्यार थी एमनी जे यात्रा चाली एमने जे हास्यना संग्र हो आप्या अने एमनो अभ्यास पन एकलो जून्डों एक कोई पन विशय पर लखे तो घन उंडों अभ्यास करता एमां थी कोई मर्मत आ रहुता अने उर् घंट्र वृवार करवानो एमने शोख हा तो ज़्लेश ए विनुदभाई ना आजना संभारना अपने श्रीतिलाल बूरी साग पासेती सांभल हीशू एक आपना समर्थ हास्य लिख़क ने अपना वर्त्मान समय ना समर्थ हास्य लिख़क किवा किवाईना 혁जू यह आपना सहुने बाटे साचे ज रश्क्रत बन्षे। गुजराती साहित्यना विद्वान हास्यलेखक, निबंकार, संपादक, विवेचक एटले श्री रतिलाल बोरी सागर। तेवो आदर्श शिक्षक तो खराज। पन एक उत्तम वक्ता पन छे। आपने येना हास्यलेखक तरीके जानिये छिये। परनतू येने येने येनी कारकृदी मा तेवो शिक्षक काम करूँछे, पाठ्छपस तक मंदड मां काम करूँछे, अखन्डन, ना सहतंत्री तरीके पन compact काम करूँछे अने गुजराती सहित्य परिशत ना मा मंत्री पन रही चुक्याँचे। आम विवीद जग्याए अनेक वर्षोनो एमनी पासे अनुभव छे। एमने पोतानो प्रथम हास्यलेक उगणिसोने साइठमा एमनी 22 वर्ष्णी उम्मरे लखेलो। अने त्यार्थी ए गुजरातने हसावताज रहाचे। जीवनमा आसपास बनती घटनाओ। आसपास ना वेवारो। अने एनुँ सतत जीनु निरिक्षाण। एमनाई हास्यलेक मा आपनने जुवा मलेचे। एमना जे पुस्तको छे। एमना मरक मरक, आनन्दलोक, संभवामी, युगय, युगय, तीलक करता त्रेशट थया। उम हास्यम अने एंजोईग्राफी आ महत्वना पुस्तको छे। एमने ज्यारे एंजियोग्राफी करावी। अने त्यारे ए बिमारी मा एकेवी पुस्तिती मा थी पसार थया। अने एमा थी एंजोईग्राफी पुस्तक नो उद्भव थया। एटले आवी पुस्तिती मा पन हस्ता रेव। अने छेल्ले एमनो पुस्तक आपणने मल्य। मोजमा रेवूरे। अने आ पुस्तक ने दिल्ली साहित्य अकादमी नो पुरसकार प्राप्त थयो। परिशद अने अकादमी ना तो अनेग पुरसकारों एमने मल्या थे। दंजी कांजी सुवण चंद्रक, माराष्ट्र साहित्य अकादमी नर्मद पारितोषिक, आ बधा पारितोषिको एमने मल्या छे, परन्तु मारी द्रष्टिये, एक उत्तम सिक्षक एजे विद्यार्थियोना रदैमा स्थान पाम्तो होई छे, एनना माटे कदा छे सौथी पुरस्कार होई चे, आनि योँ पुरस्कार एमना विद्यार्थियो द्वारा एमने प्राप्त थयों छे, एना थी वधारे आन्नंद थवाजेव बिजूशु होई शके, एमना विद्यार्थियो द्वारा सावर कुंढलामा, श्री रतिलाल बोरिसागर सांस्कुरुतिक प्रतिष्ठान निस्थापना थेई, रतिलाल बोरिसागर एटला नम्र अने निस्प्रूही छे, कि एमनेम थहू के मारे आमारू नाम नथी राखू, अने एटले ए श्री विद्यागुरू फाउंडेशन तरीके अत्यारे चाले छे, अने एना नेजा हेठर सावरकुंडला म जरुर्यात मंद दर्दियो माटे होस्पिटल चाली रही छे, अने अनेक दर्दियो एनो लाभले छे, आवी जन्नीस्प्रूहता अमने एमनामा विश्वकोष्च माँ ज्यारे आवे त्यारे सतत जुवा मळी छे, एनु कारोण एउँ छे कि आमे ज्यारे एमने वक्तव्य नी टेल नाखिये के प्रूफ रिडिंग ना वर्गो मा भणावा माटेनु नी विननती करिये, के विश्वविहार मा एमना अत्यारे नियमित लेखो आवे छे, अने ए लोईखो नो एटलो बदो सरस अमने प्रतिसाद मलेव होई छे, पना बधा पछी, ज्यारे अमे कोई पुरसकार आपपानी वाद करिये, त्यारे ए नम्रताथी एनो औस्विकार करे छे, एटले आवी एक निस्प्रू व्यक्ती आजे आपणने सापडी छे, अने एमनी पासे थी आपणे विनोध भट ना संभाणानी वाद करवानी छे, विनोध भट नो जन्म दिवस उत्रा आपणने दिवसे छे, एटले एमनी जन्म जेंती नी पुर्वसंध्याय श्री रतिलाल बोरिसागर पासे थी, श्री विनोध भट संभाणाने सथ्वारे ए विशे आपणे वक्तविया सांबढ़िये. सुग्न श्रोताजन श्री बद्रंकर विद्या दिपक नान विनान व्याख्यान श्रेणी मा आजे आ व्याख्यान माटे एक विशिष्ट परिस्थितिमा उपस्थित तता गणो आनन थाईच, कानके विश्वकोष द्वारा जे आ श्रेणी चाली रहीचे, बिजी विधी प्रवरुतीयों चाली रहीचे, बिजी आ प्रवरुतियों ने कारण जाने एक वातावरन जीवतू रहीचे आज व्याख्यान श्रेणीमा अगाव स्रोताव समक्ष, स्रोतावनी हाजरीमा में व्याख्यान वैपा जे आ ओनलाइन व्याख्यान ये मारो पहलो अनुभाव आ विशिष्ट परिस्थिति नो पाण। ये परिस्थिति माँ आपने आपने आपनु ग्णान, विजणान, साहित्य, कळा ए प्रवरुत्ती चालू राखी शेकिये छिए। ये एक विजणान नो पन आपना उपर आशिरवाद चे अन्ने आ विश्वकोष्जेवी संस्था नो आ परिस्थिति माँ पन परंपरा जाडवी राखवानो जे उत्साहन संकल्प ये पन बहुज आनन्दायक चे। आजे विनुद भट आपना उत्तम आस्यलेखको माना एक एना विश्वाद करवानी जे। येनू साहित्य तो आप सवनी समक्ष छेज। मोटा भागना एमना वाचकोये निमीत रिते एमने वायंचा छे। पन थोड़ीक येमना संभार्ना येमना व्यक्तित्व विश्यनी थोड़ीक वातो ये आजे करवानो मारो उपक्रम छे। आवतिकाल तारीक चवद में जान्यू आरी। विनुद भट नो जन्मदिवस। विनुद भट येम कहता ता के विश्मपिताम यह दिवस एक्जिट माँ पसंद के रहु है, यह दिवस में एंट्री माँ पसंद के रहु है। विश्मापिताम आपने जानी है चे के मकर संक्रानति ना दिवसे दे छोड़ो एवा संकल्प साथ बान पथारी मा रहा। तो यह दो उप्योग करिने के चे के मने एगजिक माँ तो मैं यह आओ आवा माँ चाओद में जान्युआरी नो दिवस पसंद के रहुची। विनोदबट ना जन्मदिवस नी उजवणी यह अत्यनत विलक्षन रीते थाय चे। विनोदबट ना जन्मदिवस नी उजवणी एज रीते थाय चे। आ एक तद्दन अनोप चारिक रीते एक विशिष्ट रीते आ उजवणी थाय चे। यह हता त्यारे जिये रीते उजवणी थती यह रीते एमना कुटुमबी जनोये, एमना मित्रो बदा भेगा थी ने आज ए दिवस उजवए चे। आज आवतिकाले जे जन्मदिवस उजवणी उजवणी चे। यह तो पाछो इथी विशिष्ट रीते उजवणी उजवणी। आपने विश्वकोष ना अने खास्करीन श्री कुमार पाळभई नो अभार्मानिये ची है के एमने एमना वदारे चाहुकोने, जे त्या आविशक्ता आता जन्मदिवसे एना करता पन वदारे चाहुकोने गेर बेठा, एमना जन्मदिवस नी उजवणी नो आनन्द मले यह विवस्ता आपने आज करिशे क्या है। मुँ ओगनी सो चुम्मते नवेंबर नी अधारमी तारिखे अमदावद मा कायम माते वश्यो एपचिव ओगनी सो पंचो तेर नी चवद मे जयन्युवारी थी लहीने, गई चवद मे जयन्युवारी सुधी नी चन्मदिवस न तमाम उजवणियों मा, मुम भाग ले शेगयो, आजर रे शेगयो, एनो मने गणो आनन छे। आज जन्मदिवस पन आम विशीष्ट रिते उजवाए, कोई ने निमंत्रन नहीं, आजे जन्मदिवस नी निमित्ते कारियकरम राइखे चे के फंक्षन राइखे ने, आप आ को आवता गया, कदा शरुवाद थोड़ा अंगत मित्रो थी थेएशे, पान पचितो आम दिमे, दिमे, दिमे एमा बदा उमिराता गया, आने सवने माटे खुलू, राजेंद्र शुक्ल नो पेलो शेर्चन, निशेद कोईनो नहीं, विदाय कोईने नहीं, मुँ कोई पन आविशाके, अने एटले, अडार वीस वरस ना तरुणो थी मांडी ने, पंचो तेर्यहशी वर्षुदी ना वडीलो, ए उजयोणी मा सामेल थता हता, अने हजु एम ना उसान पचिपन ठाय चे, चवद मिनी सवार नो त्यानो वातावरन जा आखु एक जुदा प्राकार्नो वाए जे, विनोध भाई आखु कुटुम वेला वेला तयार थे जाए, बदा आवता जाए, कोई रिसेप्शन मा होई नेव, सब पत्पताने अनुकुलता प्रमाने आवे, पाचा जाए, बिजा नवा आवे, तेहां एक आखु आखु एक मिजलस भराए, अन आवकारे, अने सरस्मजाना नास्तो नांतेन बदु व्यवस्थित रिते हुजवणी, नास्तो पने हो मारा जो जे, परेजी पालतो है, आम जरा मिठी इरिशाथाए, बदाने आरोगता जोईने, ये वो सरस्मजाना नास्तो, विनोध भाई पोते पन डायाबिटिस होवा ये एम के के जो हू नही खाऊने, तो मित्रों ने संकोच थाए ने, एटले मारे तो खाऊज पड़े तो येम कहिने पन ए बराबर डायबिटिस नी ऐसी तैसी करी ने खाए, आरी तेज येमने डायबिटिस ने पुक्त बनावे लो, येमने जे मान्दगी महा जे जने महतो येमने बाग बज़े डायबिटिस ने आरी तेज पाली पोशीन मोटो करे लो, लगने समारम्मा पन जाए, हूँ आम जो हूँ कव के विनोज भाय डायबिटिस याद छे के नहीं, तो यार आ मित्रे केटलों खर्चों के रोचे, आँ डीष केटली महंगी छे, आना पैसा येमने बरवानात छे, तो पछे आपने नह खाये ते कहीं बराबर के आवाए, एम कहीने मित्रद्रों के रोचे रोचे आए, एम कहीने पन ए सरस्त्रीत है, अने एम केदा दा, क्या डायटिंग छे ने, एनो अर्शु चे डायविधावट इटिंग, जेम्या वगर मरी तो आव आम खायने मरी जव ये बहतर पसंद्गी चे, एव पन ए अस्ता अस्ता केता दा, पन आ बदानु गणू वीपरित परिणाम पची धिमे धिमे आयू, बेजार सत्तर मा, नवेंबर मा मानगी शरू थेग, अने डिसेंबर मा, खुब बिमार पड़ी आए, आउस्प आवनारावने माटे मनाया थी, एक्पे अटली बादी नाजुख थी थी ये प्रणू लेग, पन एम एदे एम लेंएम हतो के, चवद में जयूरी अवे बहु जाजुईद दूर न थी, और ए एए जयूरी मा, एमना एंशी वर्ष पुरा थाथाज़ थाज़ थाज ए़ यह कहता दा के आँ एंशी वर्ष नु उज्विन जी ये तो ठीक एम, यह मनमा च्छे, वे जुए शू थाहिछ, यह यह फोन मा वात करवानी जारे चूट माले त्यारे फोन मा यह कहता दा, पन यह मानगी मा थी यह पाछा, एवा घेर, आन्ने पच्छी नी जे अडारनी साल चाओद मी जान्यवारी जार एंशी वर्ष पुरा था, यह मने बहुत प्रेम पुरा कुछी जाने मानगी अतिद ने, अन्ने इस डिसेंबर मानगी मा गेर पाछा आया त्यारे, हुँ एमनी खबर जो आगए तो विक्रम पतेल मारी साथे अधा, तो यह तो बाहर जे रिते परेष के चाओ परेषरी अराम थी बेठादा जाने मानगा अधा रताज ने, यह फोन है और शेव पुछत हो क्यों तब यह क्यों सारी जै कर से बोरी सागर है यह आए यह को मफलाई ने, वे शीयोग हो तो फालनों मफलाए ने बद हो कि कदाज आई, सिधू स्वाशन जे आशी वर्ष पुरा करीने, एककाशी नो जन्मदिवस पन्क यमने ठाठ माट थी उजिवन, पन्क बन्यूएवु के आज चौदमी जन्युवरी ए उजवनी थाई, यमना पत्नी नली नी बेन बिलकुल साजा सारा आता, यमने अत्यन उच्छा थी, विनोध भाय वास्पिट ने कुई पंडिते जाने आम लागे के सावित्री ए सत्यवान पकड़ी राइखा चे बराबर है ये वी ए रहते आपने आमने इतो होस्पिटर में घर आमने पुछिए तो के जना येने कशुद नही थाई, येने कहीं थाउद ना जुए, ये साजा थी ने आवशेज, ये ये एक का एक, नली नी बेननो हार्ट अटेकती होसान थे लागे, ये बहुच वस्मोग घा विनोध भाय माटे हातो, रात्रे आम बिल्कुल स्वस्थत आथी, सुता अने सवार उठ्याद ने, रात्ना उंगमाज, येमनो हार्ट बन थे, रदेग बन पड़िगो ने अवन ये कार्मो घा एमने माटे जिल्वान आटली मानगी माथी आयवाता, अन्ने एकका एक नली नी बेननो साथ जतोरो, अन्ने जे खाली पो सर जायो, ये सहन करवानो एमने माटे बहुच मुश्किल हज़ा, ये आम ये बनने पति-पत्नी ये देह दाननो विल करेलो, ये तले ये सांजे नली नी बेन वपर पछी ये जो डेज बड़ी लेवा ऑस्पिटल नी वान आवी, वाम ते बाजूमा जुओता, विनूद भाई नली नी बेन शिक्षिका आदा, इवान बलु भाई है इपकूल कांकरी ये ये अवा शिक्षिका आदा, विनूद भाई मजाक मे ये मने मास्तर कहीने ज बोला होता था, नली नी नोता कहता, मास्तर, एटले आम वाजूमा आम डेट बोड़ी जो वानमा मुखियूं, आने विनूद भाई आम लगबग भांगी पड़ा, एमनु एक वाक्य अजी, ये द्रश्य अजी मने आम आप बोलू चु त्यारे पण आम प्रत्यक्ष थाए जे, के विनूद भाई आम कहे छे, के मास्तर मने एकलो मुखिय ने चाला गया, एकलो मुखिय ने, बस एकला पड़ी गयावनो एमनो ख्याल आये वो पच्छी थी, जे आम वीर्तापुर्वक मांदगी सामे जजुमता दा, ये एमने जानमे आम हथि का रेठाम की दिदा हुए ने, ये खबर काड़वा उने, गुर्जर प्रकाषन वाला मनो भाई लगबग बेतन दिव से बेतन दिव से जदा आता, तो दरेक वक्ते चले-चले उके अवे मन जवादो, आउ ये क्यारे कैता नो दा, पान आप अप जवादो, आवे मन जवा नली नी बेन आपसान पचे तो आप जवादो ने कहुँगे ओस्पिटल मा गमतु नदी और नली नी वगरना गरमा पाचा जवादो पन गमतु नदी अवे तहमे विचार करो के एक समवेदन शिल व्यक्ति और बद्धु आदार नली नी बेन उपरमनो संपून आदार नल नुख समय नली नंबेन पोते मांदा आदा दादा डाइबीट में ब्लेड नदी बदु जदुच जदा विनोद भय नी पढ़े पड़नी गाल जी नली नी बेन ले ले लागर ना गया पची पुत्र स्नेहाल के पुत्र करताय वधूवी पुत्र वधू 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 तो वह स्मरन, यह लागतू तो इसले त्यारेज एम लागियू, के आमा थी टकवानू विनोद्भाय माटे अने डाइबिटीस वत्तो जटो जटो, किड्नी मक्रियतिन वत्तो जटो जटो, किड्नी नो प्राब्लेम थतो तो, अने छिले दायलिसिस, के दायलिसिस उपर जवा माटे आमनी मरजीद नो दे, ये तो एक दिवस रात्रे, ये रात्रे बदा आकसमात बेगा दे, चंद्रकान शेट, रगुविर भाय, हुँ, मनु भाय, और डॉक्टर राइस मनियार आएवा, शुरत ना, तमे जानों छो के आपना सारा कवी, रेका गजलकार और अने उत् हाईटा के एवस्पिटल लई जो हाजू है, वो एक दॉक्टर तरीके कोँछूने, मित्र तरीके कोँछू, तमलोकों एने दबान करिने पन संमत करो, ये त्यारे पची मादो भाय ने फोन करो, मादो रामानुझने, और एमने किद्नी ओस्पिटल ना, दॉक्टर प्रण् इच्छा बिल्कुल नौती तौपन, प्राने, आग्रह करिने, पन ये लाम्भू चायलुनी, एक वार छेले आए वाने, त्यारे ही केचे के हवे, हवे मारे नथी फरिवार जहूँ डायलिसिस्म, जे था हूँ ते था है, कान के त्याँ डायलिसिस्मा पन त्याँ जे दर्द पन ये व्यवस्था पन करिती मादो गया, पन तेम चता येमनु मन उठी गुतु, मूलवाद आहती, ओगनी सो पंचानुमा पन आवीच गंभिर मान गिये थी, पन त्यारे हैने जिवुतु, कोई पन रिते जिवुतु, आने ये जिजी विशानाम बढ़े अमा थी उभा नहीं तो एक वखत ब्लड प्रेशर चालिस थे हो जो, आने एक वखत छले जरे एक छला प्रहतना तरीके डायलेसिस करवा लेगा, त्यारे डॉक्टर, विजा डॉक्टर ने केता था, के अर्धा करलाक मा डेट बाडी रूपे बार आवशे, अवे अर्धा करलाक थी वदा जरे डायलेसिस करवा मायव, यहनो रधा एक खमी शेक्यो, आने जिवी गया, यह कोईपन परहिस्थिति में मजाग भी के, यह वस्पेटल मा हादा, आवी मानगी अमा थी बची गया था, पना जी वस्पेटल मा जादा, तया एक जाहर जिवन नी मुट्टी व्यक्ति है, अमनी खबर पुछवा मादे, यहना सेक्रेटरी ने मोख लया, तो सेक्रेटरी यह भुक्या थाए पन चाप मा मुड़ावे लू के विनोदबट गंबीर, एटले यहने पुछू, यहने पुछू, यहने बचे नी कौन विनोदबट तो यहने कुछू का चाप मायव पन सा खालगाताने हैं तो विनोदबट अदे, विनोदबटेाए, इसली मोख टोने पिसे, यहने थी नी कणन्फरम थाए यहने कुछू, यहने काईऊ है ने बच विनोदबट दिसामे एफ टो, तो पच्छू विनोदबट मुदेताने। से ले आजी मजाको ये कोईपन परिस्थितिमा, ये स्वस्थ रहिशक्ता था, पान छिल्ले आ थ्रेविश पांच बेहजार अड़ाना रोज येमनों अवसांध्य। अज अजी अजी आजी ग्यार वागे नियास्पास, समाचार प्रसारित्ः था, अजी त्रान वागे सुधिमात अखु गर भराईगे, लोको आविगा, अन्तिम देमने पन देहदान करे लोगो अजी अन्तिम दर्शन माते बादे आएवा, पन एक यहुँँँँ अचाप व आम बदू अखु एक वाता वरनक। आम एमनी मानगी गणी लांबी चाली। पन एक एक पाचा जता पन एक एक जरया। जारे त्रेविष्मीने बुद्वारे गुजरे या एक विष्मीने सांजे हूने मनुभाई गाता। तो यवनोदू लागतु के अवे एक दिवस पाची नीवै। यहना आगला दिवसे आ विखेष भत ने मारो पुत्र दुरू ने यह विदा पन गया ता। पन एव नदू लागतो गवया बेतन दिवस माझ, पन पछी एक एक जाने, सवार एक ज्यार वागया नी आसपास है ना, पुत्र नो फोन आयो के पपा न थी अवे, एक एक पछी जाने के ने बदू संकेली दिजो, और सांजे एम ना, मृत देह ने लेवा माटे पन होस्पे कोई सहित्यकार ना, परला माँ के डोल नगारा ने शरनाय वादन थी एमने विदाय अपामाले, कानके एमने इच्छा थी ए जारे आड, इसम्बर नी मांदगे माइवा ने पछी ब्याचार दिवस पछी कोई ना लगना था, तो एने ने नली नी बेनने ए उस्पिटल माह त्यारे कयो के जो मने काई थाई जाए ने तौपण लगनमा जवानू, आ चांदलो ने बद्धु जेम चे एमज राखवानू, कोई एवो खोटो शोक मारा मृत्यू नो पाड़वानू ने, मैं जिनकी भर आनन करयो चे, आनन करायो चे, आनन्ती मारा जवानू चे, तो ए आनना मृत्यदेह ने वानूमा मुख्यो मारा थाम ननमा आऊ जो विनोद्भाई, आम मारा थाम हाथ हूंचो तो करयो चे, पन मनमा प्र पछिती एम लाग्यो चे, के विनोद्भाई जनक गया जन्य शान, कान की इतला बदा स्मरान मा चे लोकोना, के औने गरे पन एमना ग करे आजे पन धिये, तो जेविरीते ये बार अटला उपराम सुता था ये पथारी ने बदू बदा आवता जयता जुई शके इतला माटे बार, तो ये बदू एमनम राइख्यू छे, अने बदाना स्मरणमा जाने विनोध भाय हजू जीवे छे, अमना अवसान पची एल्ले पची इस त्रेविस्मी तारिके सानतु भची अथयाविष्मी तारिके टागोर भॉल माः। येमनू भैसनों पन नहीं, येमनी शोक्सभा पन नहीностью। येमना स्वजनों, मित्रों अने ए बदा द्वारा एक भाव्या सभनों आयवजन देगे टागोर भॉल माः। आप सुक्षभान नहीं सार्थ है। नहीं के नहीं सार्थाक है। सुमंध्यार नहीं संपन नहीं, 1 इन नहीं संपन नहीं, यह मलवा अशक्य वद्छे, यहु जोतिन दवना आमे बदा में एक नामकरण नामनु प्रक्रण चे मा आवे चे। पत्नी बदा मा दो पची जे पत्नी हो यह सर्वगुण संपन चे ने सर्वांग संदर चे मोटे बागे डाया पती देव स्विकारिड़ता है। गांधी जी ने को यह पुछे लू के आटली बदी स्त्रिवो ना संपर्क मा तमे आओ चो तमने सौथी सुन्दर स्त्री कौन लागी आज चुदी मां। गांधी जी यह पड़नोई विलम केरावगर के लू के कस्तुरबा। एटले पची को यह कस्तुरबा ने के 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 बापु आओ के तमे सौथी सुन्दर स्त्री लागी आएमने दुनिया मां। तो कस्तुरबा के तमे तो जानों चो के बापु क्यारे खोटू बोलता लूँछे। एटले नाम ने पत्ने नी बापतमा तो आओ पन नाम नी बापतमा पन को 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 आर अकसमा था यह जवा नाम हो यह गुण। विनोद भईनो नाम जने पाड़िवशे एने कल्पना नही होई के यह नाम आतली रिते सार्थक करी बतावशे। अस्यलेखको असाविशाके नेतलु रसी शकता नही एव एक सामा नय चाप चाप अनन्या चाप लगबग साची छेए बिल्कुल साची चाप पन्याची बढ़ विनोद भईनो बढ़िवाद बादा यह था रहसता पन भवदा अम सामा ने रिते सामाईने नहीं को आस्यले वेक हेको बेड में एक नेक रमान बाहद मान में वेरे निलकंगा शाइठ वरस्णिव मर हो फимमर है एक च्छच्षि स경वर से दुन्ट्रा हे विम्मार है जोतिंडर दमे जनकी पर बिमार से बाकुलत रिभाटी वाट अक्ण अजरिए वचंता ओ गुजरिए विनोद भतने पन् डियाबिटीस आते है नचलन पने अन्योर कहिता आशक्षण दवे बाइपास सरजरी करा बिदा किया। में अन्योग्राफी करा एंवेची हिए अननिरंजन तृवेधिय चाली शक्तान नधिए इला हास्य थी हारोग्या सारूरे पन जे हसे न ценसा था थारोग्या सारूरे ओidores में पन विनोद्ध भवद otherwise आम दायरामघ देफे। rouच्वी अम्रकेज फेसंट दे उर्तने कोल रातो करीने तो आत्य वार में वैंने से ज भाहर नोत तो ये विनोध बढ़ छे, के ये सहीत्यमा स्थान छे, के ये आटली बदी मुटी ओलखानों छे, ये बदू कशोज कशो बाहर ने, ये साव निर्भार व्यक्ति जने कि ये ये वी व्यक्ति छे, पांड जे अंगत परिचेमा आवे ने, एम ने वराबर खबर पड़े छे, के आ ये एक मार्क्वेन वाक्यावे छे, वके, the secret source of humor is sorrow, not joy. जे आश्यनों जे मूल छे, जे वेदना छे, दुख छे, आनन नती. अदुख ने वेदना छे, पोता ना अंगत नहीं, लेखक ना, पोता ना अंगत दुख के वेदना नहीं, पन बिजाना दूख, बिजाना दूख बिजानी पिडा, बद्दा आश्यलेखक पन बिजालेखक जेवत चम्वेदन छे लोईज, मैं विनोध भाय ने बकुल भाय नी आँखो मा घणी वार आशुवाम बार निकली जदा जोया चे वाद्चीत मा, कोई येवी वाद चालती वाद्चालती वाद्यारे, एकले ये बिजानी पिडा जोई नशके, बिजाना दूख जोई नशके, येमने गरीबी खुब वेठेली विनोध भाय एक प्रसंग येमने आत्मकथा मा लेखो चे के ये निशाले जाय तो चंपल नी सगवड नोदी अने गरमा बापुजीना चंपल आथा, बिजा कोई चंपल नो आए मोटा दिक्रासो ते, एक दिवसे प्रसंग गया चंपल बापुजीना, बापुजीना तो बापुजीने पची कोई ना वेविशाल मा आजरी आप जावन तो चंपल वगर के जावग जावग येटले कोई कोई गदाज विनो प्रसंग गो हाय तो ले बापुजीनी श आए के दिक्रान चंपल आप आविशकता नधे अत्यारे पन कड़ावी लेवाना तो येटले ये चंपल ये प्रसंग आडवा जारे पिता जीपा चा वेविशाल मा आवी गार में ये के दा रात्ना आमे गणिवार कहाली पापड ने शेकी ने ए वदू करी ने रात नु खावानो एरीते चालतो दो, यही गरिबी वेठेली, एने कारणे एक कोई गरिबनी पिडा चने एमना थी जरापन वेठादी नादे, यह प्रकार नू जे एमनी कृतियो चने एनू हास्य चे पने मा कटाक्ष वदारे चने वेदना वदारे चे यह आज्य आ वेदना माथी आ एनना एक लेक माँ आवे चे के कलकत्ता मा पग रिक्षा मा पेडल रिक्षा मा बैस्वा माटे गया, तो जोई उतो जे पेडल रिक्षा चलावे एने एना पगे पाटो हो तो, वागी हो तो हो खुब, जना थी एने आ रिक्षा चलावाने यह जे पग थी, तो पुछु ए कि तारो पगतो आठल आवो दुखे चे, मोट्टो पाटो बांजो चे, कहीं वाज्यू लागे चे, रिक्षा के वी रिते चलाविष्दु। यह रिक्षा वाला यह कहूँ के साब रिक्षा तो रिक्षा पेट से चलती है, पाउं से नहीं चलती है, आप पेट नो खाड़ो पुर्वा माटने मारे चलावाने चे, यह रिक्षा पेट से चलती है, पाउं से नहीं चलती है, तो यह जातनी जे गरिबी, यह जातना इमना लेखो मा ए प्रकार चे, एक एमनी लगू कथा चे, एक दहेज कथा, एक कोई पन आपने जो वच्चे तो वहा समाचरो बहो जावता था, कि अजी आवे चे, कि दहेज ने कारणे ने सासरी आवे बाली मुखी पुत्र वदूने, तो एमनी एक कथा चे, कि दीक्री ने सासरे वड़ावे चे, माबाप बती तयारी करेशे, दहेज जे प्रमाणे करूतु इप्रमाणे बदू, स्कूटर ने, कबाट ने, तीवी ने, बदू, दर्दागी ना, इबदू आम जोई रहा, पच्छी पिता ये, एलेके, ए माबाप माती, पिता ये माने पुछु, कि आपन आपदू आपियतो चिये, पान वेवाई ने उच्छु नहीं पड़े ने, तो माये करूँ, कि उच्छु पड़े ने, तो एनी व्यवस्था पण में विचारी राखी चे, एक केर्यासिन नो डबब पन मुखिवाचे, आवी, आबदी कथावमा वेदना चे, कटाक्ष चे आपनी समाज विवस्था केवी चे, एनी वाद चे, एक वारे वुब बन्यू के, एलले आतो एव वक्टेम नो फोन आएवा तो के, मने के चेन पड़तू ना थी, एक सवार ना चापा मा समाचर आएवा के, एक जुनियर डॉक्टर नर्स ने तमाचो मार देजा, आ समाचर चापा मा वांची ने कांकरिया, चालवा जता गया, पन एनी आम, एनी, एनी, एनी केविरी देज, आ केवु केवाया, आ आ चोक्री, कदा चेना पति नो तमाचो सहन नही था हो हो है, एकले घर छोडी ने आविएशे, बनी अशे नर्स नो, आज ए आज जुनियर डॉक्ट तमाचो मारे चे ये तो एनी सहन करिज लवा पड़वानाची, कान के एनी नौकरी करवानी चे, इटले एमनो फोन आवे लो के मने क्या ही आम चेन पड़तु नगे, मारू बीप वदी गवचे, मने थाई चे क्मु कशुक नही लखुने जा जान सुदी आना विशे, त्या प्रकार नो वेदना वालो लेखत। एटले आ एमनमा आपने आयनो बिजु पासुत। जे लगभग छुपायलु जरहु। कान के ए जाहरमा तो जाने एम लागे का आवानस ने कोई तकलीप नती आवानस ने कशु अड़तु नती आने तो बस असा हस्ची वाई बिजु का पड़े पान अंदर थी ए अत्यन्त रुजू, अत्यन्त सम्वेदन शिर एवी गक्तियत। ओगणी सो पंचो तरनी चव विष्मी जुने जारे देश्मा कटो कटी लदाए। आ कटो कटी वक्तिया तुमाचु नवचु मलवानु थातुत। पन जारे मलवानु थाय जारे आने अत्यन्त व्यथा थातिती। आने सथित। आ आल लोक्षाहिनु गळु ग्वंटी देवाम है उचेल आपने कहीं करी शक्ता नथे। ये वक्ते संदेश्मा इदम तृत्यम कौलम लगता था। सेंसर्शी पती, कड़क सेंसर्शी पती। आने एटले मुटा बागवान आने लगवानु तो चालु जराखा था। आने चिमनभाई पतेल, संदेश्ना, तंत्री आने पन बेधड़क आवे ते चापपानु पने मुटा बागवनु सेंसर्वान इकली जो तो पन को को आर सेंसर्शीप ना अधिकारियोनी आस्य वृत्ती नबली होए अतो आतो एन ग्रहन शक्ति नबली हो एने काने के तो चापाई पन कायो। आले के एक लेखे नो चापायो एमा एक मानसाम पोली स्टेशन नी सामय अभवरी ने एक व्यक्तिने कान आ देश बर्बाद थाहरो अचे एम भुमो एले पहला ना पकड़िगा, मारवा मायन। गनो बदो मायर देशन रड़िगा आचे पागल लागेश से एक लिए कैचे एक व्यक्ति कोन। तो पीलो के इतलर है के लेखे, एकले आले का मायरो जाया एकले सामया ने को पूलीस अमलदार ने बुछाए के लेखे नाम थेखे ये अवारामन में कोनू नाम हो। तो आधे व्यक्तिने का यह नहीं इंदी राजी नु नाम आवतु नहुतु नहुतु एविविए प्यला ने कहबर पड़ी निए आशे नहीं वादु पन एक निजी कथा छपानी कटो कटी माँ यह पन आम एविरितनी हती के प्यला लोको समझी नशे ग्यास। साहित्यकृतियो माजे संकुलता होय। यह तो अमुक प्रकार नी ग्रहन शक्ति होय। साहित्यनों अभ्यास होय तो था। यह कथा एविछे के हमके यह तले एक पात्र, यह हैर कटिंग चलून मा दाखल था। दाड़ी करवन वालंदे शरू करी। दाड़ी उपर बिजो हात फेरोता वालंदे पुछू के साहिब आप मूच राखू के न राखू। यह तले पात्षड केलेंडर हात। यह मा इक केलेंडर नो प्रतिभिम पड़तूतू काच्मा गांधी जी हसता हता। आने पहला यह कहू। के आप मूच तो मर्दान गिनू प्रतिक छे। तो अत्यारे तो यह काडी नाख। आप कथानों शिर्षक चे मरद। काडी नाख। होई तो यह चे नहोई तो यह चे। अवे आव आरता चपाई गेली के आद देशमा आज आज आदनों केम आप। गांधी जी नी चबी नू पन प्रतिकात्मक उप्योग अनी अंदर कजो अच्छ। इंदिरा गांधी यह ते पन याद आवे आने गांधी जी निर्भाइतानी मूर्ति अधा। ए गांधी जी नी चबी नी साक्षिये मुझ पड़ाई नाखवाने थी। तो आवे पन एमना कटो कटी दर्म्यान अबदू चबाईग। पन एदु मुख्य वादा आती के एमना मा आ जातनी समवेदन शील था। आप कटो कटी ने कारणे जी लुए। एमन ये पन कहता था। चिमन भाई संदेशना तंत्री ने के आपने मारा लेखने काने आपने बंदेने जयल मा जाव पड़े। ना बदे। तो चिमन भाई पन बेदड़क जे आवे ते चापता था। निकली जा ये जुदी वाच्छ। ये ते चापता था। ने खापता था। ये छापता था। ये जुदी नाखता था। पच्छि जंश बादाः नाख तो निकली जाए। गरमा येग प्टा कि जो आवे जेल मा जावव पड़े। पड़े। इंपन काई मैं खबर नहीं वाखता था। आ मजाक पन करता जाए, हमें साथे साथे आनी जे पिड़ा है रोज बरोज उमा शंकरभाई चविश्मी जुने एक सरस कविता लखिती, ये संस्कृुति में ये पन कदा सम्झाय नहीं हुए ये संस्कृुति में चपाय पना थी, ये छली तारिख वांचो ने त्यारे जी छिफ़ो पने पलोओ, बदो छिणा आम खिरो थे म्हें जी से वातावर्णा गेकाले हरु ये जाजे चे है। ले तमा झो जीवन के जी तो बदो चालदूत है।न्व पन उमा शंकरभाई ने कविता मा छिली लिटी आवें चे पन망ीले हर तो ये तडको क्या में चेुत पारीख लखी चारीख लखी चाविष जून गणी सो पंचोते अने कारणे अकविता नो जे मरम चे पन इतो पहला लोको क्या समझे लागा तो अटले कटो कटी वक्ते गणा विचलित थे गादा गणा जल्मा पन गया ने गणा ये पोत-पोता नी रिते कटो कटी नो सामनो पन केरो पन केवानी वाद आचे के विनूद भाई ए मात्र लेख गदा ये आस्या लेख गदा पन अंदर थी अत्यंत रुजु आने समवेधन शिलता विनूद भाई ना व्यक्तित्वनु एक महत्वनु पासु एमना विचार वाणी ने वर्तनी एक वाक्य दाजु आज तो कोई पन मनुष्य पासे आपेक्षा होए पन साहीत्यकार पासे विशिष होए के एना विचार वाणी वर्तनमा एक वाक्यता होए दर्शा केवु कहता दा, कि ग्नान पहला आवे छे, आचरण पछी आवे छे, येटले गम्य तेवी व्यक्ति माँ पन ग्नान आचरण वच्चे थोड़ोक तफावत्तो रहेत जाई छे, ये बराबर, पन ये तफावत जेटलो ओछो होय, तो येनू साहित्य पन वधारे विनोध्वाइ इन्टीगृटि एह ऑहने बोव मोटि मुडियती , ये ओवु कहता दा, कोई पन व्यक्तिनी ऐ। तिका करू ये ये ज करो के जे देहने हाज्रीमा पनँ पनु करी जेडि़ी अ후, एने हाज्रीमा न करेशकु। अब येवी कोई तिका, कोई व्यक्तिनी कर तोरुन्थे। एटले चंद्रकान बक्षी जेवा लेखको साथे कोई वार एने कारणे गणा मद्वेदो पन उभा थाए। पन एमने जे कैवानों होए। ते स्पष्ट रिते जर्रापन पड़दो राख्या वगर ये अभीप्राय आपी दे। आने जे मानता हो ये प्रमान अभीप्राय आपे। एटले एवनों और ते वंदिक साहित्यकार संत मात्मा हो जो ये ए मनुष्य जो है। पन ए अंदर और और बार ये जेतलो सर्खो हो है एटलो एनू साहित्य वधारे तेजस्वी है। आनि पासे अपेक्षारे। गांधी जी तो एनो पन दरेक जन पोताना सहित्यकार, पोताना विचार्वाणी वर्तन नी एक वाक्यता जेटली जालवी शागे। विनोद भाय मा बवजोदु। अने कोई नी पन साड़ी बार राखे आवागर। एने कारणे गणा नाराज पन थादा पन थादा पन ये चापामा दो ये बिलकुल बैद थादक laughed लखी शक्ता तए नी करणी थाद इन्य थादने नाराज रना राखे पन्ये थादावानृ कर्णी थादनु कृ। येन्य कारणी धु के तयु कियो था ज्ली व्य्या है। आनी मुुत अनी मुत्वी वादती है। आनी हुवाद। दोह अने जारा कार नहीं चोरी थे ही अना गरमा थे. तो एक सामान्य फर्यादी जे रीते, पोलिस टेशने फर्याद लखावा जाए. ये रीते जी जे कोईपन ने फोन कर रोगाता है अने. तो राइटर जे आए बदा साथे निकट नो परिचए है दो पन, कड़ी नहीं, पोत्तान माते, मित्र माते करें कोई मित्र काम पड़ी हो और कोई मिनिस्टर कायवा जेई ने काईवा जेए और कोई भी भीजा कायवा जेई हो तो यह चौकस के, यहाः शर्त पाची यह आड़ा हि that के ये काम नियम सरनु औने काइदे सर्वावुज़। बिल्कुल कोई खोटू करावी ने, कोई नु काम करी अपपानु ने, नजीक माने, एक एक एमना अत्यन निकटना सगा, एमने फोन केरो, के एमना दिकराव उपर आवख के स्थव अन्ने तमे इने छोड़ावी दो, तो एमने कहुतु के मारा दिकरावव उपर तव न नहीं उना छोड़ाव। काइदो काइदानु काम करें, एमना वच्चे न आ हो। एठले पन मित्रनु काम जो नियमसर्नु होई ना वईवटी आटी घूटी मा अटवात होई, तो जाते जही ने एकरें। साहित्यपरिषण ना प्रमुखता त्यारे कर्मचारियों ना जे प्रश्णो हता, जे कलास्वाद्य मंदिर जने सरकारत रप्ति पूरी, ग्रांट मरती ती अना जे प्रश्णो हता तो जे रिक्षामा गांधी नगर सुधी जाए, और बदाने मली ने एवदू काम एवदू भणे से सहीत्यकार थे सहीत्यकरत तो सहीत्यकर पर जे प्रश्णो हता, जे कदि बसे क्वए ईनो बाता नगर्श पने मित्र के सुधी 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 ने एवदू ऑर निकत्ना मित्र थे एवदू। वगणिसौ पंचानु माँ जारे बिमारता त्यर वरू जो बदी को सामान्य मलवा कर वानु था पार आप बनने व्यक्ति वने में क्यारे जोई नोदी। यजले बनने एक जन दाव पक एक जन जमनों पक आम सेवा अविरित करी दाथ के कोई निकतनी व्यक्ति वह लाग्य। है कर भी पल्तमनी होके वनिकतनी कोई सम्मन्धि पह मोट व्यक्ति सेवाणी व्यक्ति विनलबद जेवडी अमन्नि यहां पहक नभलन माद खाल वहाड़िक। जरा कोई सगा बनना से गी विधित्थाए एक। लो गया पची मैं पूछु के आ बने कोण हाता? जारी एक अउठमाद मा जना समोसा आखा अचा अमदावाद मा प्र dalla करना щеcard udah रमान रा गांची है आने जनो जऒगा अखा अमदावाद मा प्र dalla कख चे विजी व्यक्ति महाराच्चेवडा वला हाता वी ये बननना अंगत मित्रव हुआ। और अझे ये कहता दा के पुस्तत हुआ। मारी कोलं थर न न थीी पनो स्विना कुछी एक पुस्तक अर पनो गेल। आख बनने ये रम लाल घंची न थी अणिनल माहराज चैवडा वाला्न। पचि ये कहता था क्या पुस्तक तो में प्रेमने कारणे अर्पन केज उच्छब अपनि इव्यमा थी को या पुस्तक वाचवन न थी पान आवी निर्व्याज मेत्री थी कोई पान इटले ये वग एमने एमन था के पोते आ कक्षा ये पांच पान ये जे ये के बंदे मारा बाल गोठी आओ आमे आरे रमीने मोटा था ये बदा साथे ये वी अकबंध मेत्री ये जाडवी राखें सौथी मोटी वाद तो ये थाई के खना शंकर सीजी ये अपना पुरुव मुख्य मंत्री ये अमनी साहध्य ये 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 बरिते एक शशिकांत लाखानी मिनिस्टर ये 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 साथे बंता ये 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 गंमत पन चे अमना पिता जी एक वाले वाले ये ये एको उमेत्त आरे एक शन walksाता है में эк वाले मिनोतभाई ये ये एक दी एक दी ये पुछई çıkarके विनू तमारा व खतн मां बंकड़ के और मूट जो गुथामे जो ये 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 बदा ये ये इचτα पांगे वाले ये ये येपने आपने मित्रों आटलाब दा मित्रों चिये ना नजीक ना, तो एमने एक करोड रूपया नी थेली अरपन करवी, एमने साहित्य सेवा माँडे, विनोद बाई विजा माँडे चोक्कस मागे, साहित्य परिषयद ना प्रमुखता तो शंकर सींजी ने कहुतु के आतमारो मित् अरप बामन चे परिषद्नो प्रमुखता तमें कहीं कहीं का आपो परिषद्ने आने ए जमानामा एक कावन लाख रूपया ए गणी मोटी रगम क्यावा एवी सरकारे आपी थी सहाही रूपय विश्वकोष्णे पनाविदी तो ए शंकर सींजी ये अंगत आने मित्रों ये एक करूड रूपया अटला बदा बेगा थी नापे तो बहु मोटी रगम ना गणाए एवा पन एक करूड रूपया एक व्यक्ति माटे ए मोटी रगम क्यावा ए अने विनुद भाई साइट वरस नी उमर अठावन वरस नी उमर थे न के सरकारी नौकरी करतो हो दूँ ये पहला स्वरU अने महिती खाता मा केवा कोई सरकारी खाता मा कारकून तरी करी करें एम हे सरकारी नहकरी करत। अठधवार्फ वर्षी निवरुद्थातना। तो उवे निवरुद्था ही जवजे। वापगा दंदा माद हो. ऐटल अवना पिता ना भैंने भायों नी पासे. एना भैवुपेंद्रभाय और विनोदबाय। इटले पेडी चाली आवती थी, पिता ना अवकत नी एटले विनोदवय ने काई मुक्त था नु अनिवारियन होगा ने एमनी इंकम टेक्स न आवग घणी एले पेडी घणी मोटी गणी फाहिलो एमनी पासे। इटले गणी आवकती पने अन्धुक अठावन वर्ष अवे निवरुत्ते जीने विजु साहित्यनु नानते काम करिये पन अवे आ काम अर्थिक उपारजनु काम अवे न करू गर्नावन पूछू इटले बदाय हाँ पाड़ी आने ये वक्ते कि इंक कॉलम ना पुरस्कार तो पची बव मुट्टा था ये वक्ते कि इटला कॉलम लेखन पुस्तकोने रोयल्टी तो दस ट्रका अवे मनुभई एक वार एमने रोयल्टी चुक्वी एडले और मनुभई ने पुचू कि आ रोयल्टी नी रखम वधार लागे था तो कि हा तमने चने तेर ट्रका के प अवे पंदर टकाई तो कि नाम अनुभई विजा लेख कोने जे आपव एज मने आपवा मारे वधार जोईतु नदी एले मने पंदर टकाई दस टका कराई दिदा पाच्या एले निवृत्त था ये निवरुत्त था था या शाइट वर्ष्णिम मरे अथावन वर्ष्णिम अनने अवे एटले एवी कोई अवग घर मा नीमित नवती अनने करोड रुपया मित्रो भेगा थी ने आपता था तो यह ने कयो शंकरसीं जी ने शंकरसी जी एक वार तो अगेर जी नहीं आगव, एटले एमने कहु के जो, तमे आग कहुने एटले मने मणे गापीता। पन साहित्य सेवा मैं आने माटे तो करीजना थे, मैं तो मारी गर्जे लएखुचे। यह लएखुचे, यह साहित्य काम केरिऊचे, यह मारी गर्जे केरिऊचे। अविरीते एनकेश करवानो हाइनिंग। यह लेखुचे एने गर्न्ने पुचे जो, कि जो आग करोड रूपया अविर आचे नव ना पाद वानो अचु तमे एमा सम्मध्छो ने बदाये सम्मत्य आपी। अनने विनम्रता पुर्ववक एक करोड रूपया नो अस्विकार करें। इपले आपने जे बिला भ्राह्मन जे परली के लिए ने अकिंचन्तावा पंडे अकिंचन्ता उड़े तेजो दिफ्त अकिंचन्तावा परली गरीब नहीं नहीं, तेजो दिप्त, एक साहित्यकार, एक जम कवी नानालाल छे, तो पच्छी काम नहीं रहुआ, पर सरकार माथी राजना मौ आपी दिदू, और पच्छी विध्यापीठ मा जोड़ावन आता है, जोड़ावनों बन्यू नहीं, और नानालाल तो पौ तो एमने पूच्छी एजुकेशन पहला अधिकारी तरीके, तो नानालाले एमने कई के मारा उप्री कोण, तो तमेज एजुकेशन मा, पन मारा उपर तमेख ख़ा ने, तो गा, उतो खरवाजने, तो एज नह चाले, मारे जाले तो एमने घणी मुश्केली याजी पन आ सा आतीकार केर्णिक हो, क्या आ कबी नीखो रहीए, एरीते विनोध भ zeker एक करोड उप्या फिनम्रता ती अस्विकार के जो विनोध भी आज एक करोड नी रकम नो सोनी बेपेफिज कह Bene खोट कहूंस है अणिय प्रेम्ति आपता हने तक نے था पान अम्रत्मों पुर्वा कह कहने खोथे रहूका युse बहुते बावना कहने अजी। पान हे अणियो रुकम सवयकार कहें अने बेचार मित्रों जे जानता था एमने अमने ताकिद करिये थी, कि जो जो हो आनो प्रचार न थाए, कान कि नीतर पची पोते रकम नो स्विकार करोन पची अनी प्रचार थाए तो एनू जे गरीमा छे ये जंखवाई जाए, पन शंकर सिंजी ये पोते टीवी उपर एक क अगर पड़ी, विनो दभाई ना संस्वनोन ना सथवारे आपने ठिक-ठिक मजल कापी छे, पन हजू एमना विश्य गणी वातो बाकी छे, खासकरिने तो आस्यलेखा कथा, आपना उत्तम आस्यलेखा को माना ये कथा, एटले हास्य कृतियों सिवाई पन एमनी जे ये पन सचवाई जवी जूए, एटले ए बदी वातो माटे आपने फरी एकवार मलू पर्षे, आपने जरूर मलीशू, त्यां सुधी आपने आ वातने वागोडीशू. स्री रतिलाल बोरी सागरे, एमना वक्तव्यमा विनोध भटनी गणी वात करी, बे हास्यकारों वच्चे केवो सबंध होई छे, अने केवी वातमा एले लोको हास्य निश्पन्न करी शके छे, एनी अध्भूत वातो आपने एमनी पासे थी सांबलवा मली, आपने विनोध विशे गणू बदू जानिये छे, पने एमने एमना केटलाक पासा, एटली सरस रिते उजागर करी आप्या, के आपने एम थाए, के विनोध भटे जे गुजराती साहित्यमा प्रदान कर्यू छे, एमने एमनू बहु सुन्दर रिते मुल्यांकन पन करी आप्यू, ए बदल रतिलाल बोरिसागर सहेबनो विशोको स्ट्रस तरफ थी आभार मानू छू, साथे साथे श्री अर्विन भाई बारोट अने बिखेश भाई बट जे अमारा काम्मा सतत सयोग आप्तार्याचे, एमनो पन हो आभार मानू छू